हेलो दोस्तों, नमस्कार। अपने इस यूट्यूब चैनल पे मैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं एक छोटे से अपडेट के बारे में बात करूँगा जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा जारी किया गया है और ये है Polytec Lecturer के रिक्रूटमेंट में जो Cutoffmarks है, मार्क्स है या marksheet जो है उससे रिलेटेड। तो दोस्तों, जैसा कि आप नोटिस स्क्रीन पे देख रहे हैं, एक नोटिस जो कि थर्टीन्थ जुलाई को जारी किया गया है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा, और इसमें ये लिखा गया है कि जो आप स्क्रीन पे देखें यहाँ पे कि कुछ जो ब्रांचेज है सीधी भर्ती से संबंधित विज्ञापनों के अंतर्गत विज्ञापित पद जिनका विवरण निम्नवत है, जिसमें electrical engineering, civil engineering two three के बाद डायरेक्ट फोर को गायब कर दिया है। फोर में इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग है, अभी इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग का मतलब नहीं आया है। तो स्टेनोग्राफी, फिर placement officer, research officer, mechanical engineering और पेन टेक्नोलॉजी, इन सात ब्रांचेज का जो कि नोटिफाइड हुए थे 2014-15 में, उनके जो Cutoffmarks और साथ ही साथ में marksheet सभी कैंडिडेट्स का जो लोग इंटरव्यू में पार्टिसिपेट किए थे सबका वेबसाइट पे अपलोड हो गया है। जैसा कि आप देख सकते हैं, उक्त पदों के साक्षात्कार में उपस्थित अभ्यर्थियों के प्राप्तांक एवं Cutoff अंक आयोग की वेबसाइट दिस पर दिनांक 14/7/2022 से 20/7/2022 तक, ज़्यादा दिनों तक नहीं रहने वाला है, 20 जुलाई तक ही रहेगा, उपलब्ध रहेंगे। अतः अभ्यर्थीगण अपने अनुक्रमांक एवं जन्मतिथि के आधार पर प्राप्तांक एवं Cutoff अंक अवलोकित या प्राप्त कर सकते हैं। इस संबंध में यह भी सूचित किया जाता है कि उक्त सीधी भर्तियों के परिणाम के संबंध में सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत प्रार्थना पत्र स्वीकार नहीं किए जाएँगे और न ही उन पर कोई विचार किया जाएगा। तो दोस्तों, ये अपडेट है इन ब्रांचेज के लिए। तो जितने भी सारे दोस्त लोग इस रिक्रूटमेंट, इन रिक्रूटमेंट्स में बैठे रहे हों, इन सातों ब्रांच की रिक्रूटमेंट प्रोसेस में जिन लोगों ने भी इंटरव्यू दिया है और अब अगर वो देखना चाहते हैं कि उनके इंटरव्यू में मार्क्स कितने थे और साथ ही साथ में उस ब्रांच में Cutoffmarks कितना गया था, तो वो uppsc की साइट पे जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, एक बार uppsc की साइट पे चल के देखते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे हम लोग uppsc की साइट पे आ गए हैं और इधर देखिए एक्टिव डैशबोर्ड की तरफ में आप देखें, इस वाले बीच वाले एरिया में आप देखेंगे तो आपको दिखेगा यहाँ पे फोर्थ नंबर पे, फोर्थ नंबर पे है, सॉरी सॉरी it's second number पे, सेकेंड नंबर पे आप देखेंगे, थोड़ा सा मैं नीचे ले आता हूँ इसको, हाँ सेकेंड नंबर पे आप देख सकते हैं इसमें लिखा है marksheet, click here to download marksheet आप डायरेक्ट रिक्रूटमेंट फोर फोर्टीन फिफ्टीन, और इसमें जो डिपार्टमेंट है वो भी लिखा है बारह दो, बारह दो, बारह तीन, बारह इक्कीस, बारह तेईस, बारह चौबीस, बारह तैंतीस, बारह अड़तीस। इसके अलावा ट्वेल्व में ही कुछ और भी marksheet रिलीज हुए हैं जो कि आप इधर देख सकते हैं इक्कीस बाईस रिक्रूटमेंट में, उससे हमें मतलब नहीं है। तो हम यहाँ पे देखेंगे और इसमें देखेंगे कि क्लिक करते हैं जब इस लिंक पे तो क्या-क्या ऑप्शंस आते हैं। तो पहले लीजिए हमने इस पे क्लिक किया, और क्लिक करते ही नेट थोड़ा स्लो है, लेकिन फिर भी हम आगे बढ़ेंगे। तो हाँ, ये क्या क्या डिमांड, ये देख, ये हमसे क्या क्या चीज़ें पूछ रहा है। इसमें पूछा जा रहा है registration number, date of birth and captcha. तो ये सारा इंटर करके, चूंकि हम, हम मैं मेरा इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग है, नहीं तो मैं यहाँ पे शो कर देता आप लोग को अपने मार्क्स। तो जितने भी कैंडिडेट हैं उन ब्रांचेस से रिलेटेड, चाहे इलेक्ट्रिकल, चाहे सिविल, चाहे अदर ब्रांचेस के जो भी है, मैकेनिकल भी है शायद, तो वो लोग यहाँ पे अपने मार्क्स देख सकते हैं। अगर जो लोग चाहें अपना मार्क्स शेयर करना, वो कमेंट बॉक्स में इस पर शेयर भी कर सकते हैं, ताकि दूसरे उनके साथियों को आइडिया लग सके कि इंटरव्यू में काम क्या मार्क्स मिल रहे हैं। साथ ही साथ में मेरा ये भी अंदाज़ा है कि ये जो अभी तक कट ऑफ आया है वेबसाइट पे, ये उन ब्रांचेज का है जिनका इंटरव्यू या जो रिजल्ट है वो 10 मई के पहले या 15 मई के पहले रिलीज हो गया था। तो अभी जो नेक्स्ट बैच में आएगा वो हो सकता है कि जून, मई, मई लास्ट में या जून में जिनका भी रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है उन लोगों के कट ऑफ भी जल्दी अपलोड होंगे। तो आज, आज के इस वीडियो में इतना ही अपडेट देना था। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching this video.